Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmaceutics का चैप्टर नंबर थर्ड का लेक्चर नंबर टू, और ये इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर है, ठीक है ना, जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं क्या, preservatives. क्या होते हैं preservatives? सिंपल भाषा में बात की जाए, हम कुछ ऐसी चीजों का इस्तेमाल करते हैं जो दवाइयों बनाते वक्त उसमें डाल देते हैं, जिससे कि दवाइयों की लाइफ है ना, हम लोग कहते हैं उसकी एक्सपायरी लंबी हो जाती है, यानी कि हम उसको खराब होने से बचा रहे हैं। सीधी सी बात यह है, प्रिजर्व करना, ठीक है। ऐसी चीजें जो दवाइयों खराब होने से बचाएंगी, जल्दी खराब होने से, उनको हम लोग क्या बोलते हैं, preservatives बोलते हैं। अब यहां पर क्या हमें हमारे कोर्स में क्या चीजें हैं प्रिजर्वेटिव के बारे में, डेफिनेशन, टाइप्स, एग्जाम्पल और यूज। अब यूज जो है प्रिजर्वेटिव का क्या रहता है, फार्मास्यूटिकल्स के लिए रहता है, ठीक है ना। तो डेफिनेशन, टाइप और एग्जाम्पल एंड यूज, ये अपने क्या है कोर्स में है कि इतनी चीजें हमको पढ़नी है। स्टार्ट करें, चलो देखते हैं, स्टार्ट करते हैं हम लोग। क्या कह रहा है प्रिजर्वेटिव में, the preservatives are added in pharmaceutical preparation. Preservatives को ऐड किया जाता है फार्मास्यूटिकल प्रिपरेशन में to prevent contamination, contamination, deterioration and spoilage by bacteria. Bacteria के द्वारा कोई दवाई का कंटेमिनेट किया जाना, दूषित किया जाना, बैक्टीरिया के द्वारा, बैक्टीरिया के द्वारा खराब किया जाना, बैक्टीरिया के द्वारा सड़ा दिया जाना, है ना, स्पॉइल किया जाना। एंड फंजाई, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा, ठीक है, हमारा जो फार्मास्यूटिकल्स हैं वो जो खराब होते हैं उसको बचाने के लिए हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, प्रिजर्वेटिव का इस्तेमाल करते हैं। अब कह रहा है no single preservative exist that satisfy all these requirement. कोई भी सिंगल, ऐसा सिंगल प्रिजर्वेटिव कोई भी नहीं है जो ये सारी रिक्वायरमेंट पूरी कर दे, तो हमें कई सारे मिला करके प्रिजर्वेटिव का इस्तेमाल करना पड़ता है, ठीक है। For all formulation frequently a combination of two और more preservatives are needed. Frequently एक लगातार हम लोग क्या करते हैं, फ्रिक्वेंटली मतलब कह लो कि आमतौर पर हम लोग दो या दो से ज्यादा का कॉम्बिनेशन मिला करके एज ए प्रिजर्वेटिव का इस्तेमाल करते हैं to achieve the desired anti microbial effect. जो एंटी माइक्रोबियल इफेक्ट हमने सोची हुई है, डिजायर्ड है, उसको पाने के लिए कम से कम दो या दो से ज्यादा का मिला करके इस्तेमाल करना पड़ता है प्रिजर्वेटिव का, तब जाकर के हमारे पास वो इफेक्ट निकल के आता है, ठीक है ना। क्लासिफिकेशन की बात करें, वेरी इंपॉर्टेंट, तो यहां पे हम समझेंगे बात को कि क्लासिफिकेशन में क्या है। दो तरीके से हमने इसको क्लासिफाई किया हुआ है, सॉरी दो कैटेगरी में तोड़ा हुआ है। पहला मेरे पास a based on mechanism of action, वो काम कैसे करता है उसके आधार पर। दूसरा उसका सोर्स क्या है, कहां से आया है प्रिजर्वेटिव उसके आधार पर। तो काम करने के तरीके तीन तरीके से कर सकता है, एंटीऑक्सीडेंट्स, एंटी माइक्रोबियल और चिलेटिंग एजेंट। एंटीऑक्सीडेंट में क्या है, ऑक्सीडेशन को बचाएगा, एंटी माइक्रोबियल में माइक्रोब्स को खत्म करेगा, और चिलेटिंग एजेंट में क्या करता है ये, कहीं ना कहीं जो anti chelating agent actually antioxidant को कहीं ना कहीं सपोर्ट करते हैं। ये तो फिर नेचुरल और आर्टिफिशियल है, ये सारे एग्जाम्पल्स है जो तुमको याद कर लेने हैं, है ना। एग्जाम्पल इसमें काफी इंपॉर्टेंट है, और इस चैप्टर से बता दूं मैं, प्रिजर्वेटिव वाला पार्ट ज्यादा इंपॉर्टेंट है कंपेयर टू फार्मास्यूटिकल एड। दोनों जरूरी है, लेकिन कहीं ना कहीं ये ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। बात समझ में आ रही है बात को? तो यहां पे ज्यादा फोकस करना है हमको याद करने के पर्पज से। On the basis of mechanism of action की बात करें तो सबसे पहले बात कर ले किसकी, एंटी माइक्रोबियल्स, ठीक है। तो एंटी माइक्रोबियल जो माइक्रोब का विरोध करेंगे, these agents active against gram positive and gram negative micro organism. जो बैक्टीरिया होती है ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव, उन दोनों के खिलाफ ये काम करती है, which cause degradation of pharmaceutical preparation. Gram positive gram negative bacteria जो कि फार्मास्यूटिकल प्रिपरेशन को खराब करती है, डिग्रेड कर देती है, खराब कर देती है, उनके अगेंस्ट ये काम करते हैं। This agent act, act against micro organism by affecting the various cellular portions of microbial cell. ये काम कैसे करते हैं, जो माइक्रोब्स होते हैं उनके जो सेलुलर पार्ट होते हैं उनको अफेक्ट करते हैं या खराब कर देंगे, डैमेज करेंगे, and thereby inhibiting their growth, और जिसके द्वारा वो माइक्रोब्स की ग्रोथ को इनहिबिट कर देते हैं, रोक देते हैं। क्लियर है? Cell wall, cytoplasmic membrane and cytoplasm. Cell wall हो सकता है, साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन हो सकती है या साइटोप्लाज्म हो सकती है। आर सच पोर्शन, ये ऐसे पोर्शन है सेल के of microbial cell wall that are mostly targeted by the preservative. ज्यादातर प्रिजर्वेटिव के द्वारा सेल वॉल या साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन यानी कि सेल मेम्ब्रेन या साइटोप्लाज्म को टारगेट किया जाता है। अब क्या कह रहा है आगे, anti microbial agents that have been used as preservative, जो प्रिजर्वेटिव की तरह इस्तेमाल होते हैं, can be classified into four major group. इनको फर्दर हम लोग चार कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। एसिडिक हो सकते हैं ये, न्यूट्रल हो सकते हैं, मर्क्यूरल हो सकते हैं और क्वाटरनरी अमोनियम कंपाउंड हो सकते हैं। इनको फर्दर हम लोग एंटी माइक्रोबियल को चार कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं कि उनके अंदर किस तरह का बिहेवियर है उस केमिकल कंपाउंड का। तो देखो जरा, यहां पे हमने इसका क्या कर दिया है, क्लासिफाई कर दिया है। Acidic mostly used for, used for oral preparation, है ना। एसिडिक का इस्तेमाल कहां होता है, ओरल प्रिपरेशन में। फिर एक न्यूट्रल होते हैं हमारे पास, मर्क्यूरल होते हैं और क्वाटरनरी अमोनियम कंपाउंड होते हैं। अब यहां पर क्या है, तुम्हें आगे इसके एग्जाम्पल याद करने हैं। Phenol, chlorocresol, orthophenyl phenol, alkyl ester of parahydroxy benzoic acid, है ना, पीएचबी, बेंजोइक एसिड और उसके सॉल्ट, बोरिक एसिड उसके सॉल्ट, सॉर्बिक एसिड और उसके सॉल्ट। देन आता है न्यूट्रल में chlorobutanol, benzyl alcohol, orthophenyl ethyl alcohol. Then mercurial में thimerosal, thimerosal, phenyl mercuric acetate and nitrate, और क्वाटरनरी अमोनियम कंपाउंड में बेंजलकोनियम क्लोराइड और सेटाइल पायरिडीनियम क्लोराइड, ठीक है ना।
ये आगे इसका परसेंटेज दे रखा है, ठीक है, उसकी हमें जरूरत नहीं है, ये चाहो तो याद ना करना तब भी चल जाएगा। नेम क्या है, मेनली हमको एग्जाम्पल्स याद करने हैं। बात समझ में आ रही है? तो ये इनके एग्जाम्पल्स हो गए। आगे आते हैं, नोट है हमारे पास एसिडिक एंटीमाइक्रोबियल एजेंट के बारे में कुछ बातें हैं यहां पर, समझ लें हम लोग। Phenols little used in oral preparation pharmaceuticals owing to their characteristic odor and instability when exposed to oxygen. Phenol जो होता है ना, ओरल प्रिपरेशन में डाल दो अगर, तो थोड़ा सा उसका है ना, owing to its their characteristic odour, उसकी अजीब सी गंध होती है, इसलिए हम लोग उसका लिमिटेड यूज करते हैं, थोड़ा सा यूज करते हैं। और दूसरा क्या, ये अनस्टेबल है, ऑक्सीजन मिलता है तो ये डिग्रेड हो जाता है। Parahydroxy benzoic acid esters and the salts of benzoic acid and sorbic acids have both antifungal and antibacterial properties, have aqueous solubility and mostly used for oral preparation. तो ओरल प्रिपरेशन में कौन इस्तेमाल होते हैं, ये इस्तेमाल होते हैं। नेक्स्ट अगर हम आगे आगे बात करें, <coughs> जो चीज इंपॉर्टेंट है, मतलब ओरल प्रिपरेशन कौन ज्यादातर इस्तेमाल हुआ, यहाँ पे ये बात बताई। The remaining three class of the preservative, जो इसके अलावा बच गई तीन क्लास है ना, एसिडिक के अलावा न्यूट्रल, मर्क्यूरल और क्वाटरनरी अमोनियम कंपाउंड, ये जो क्लास बच गई है, ठीक है, have been widely used in ophthalmic, nasal and parenteral preparation. तो ध्यान रखना, ओरल में कौन इस्तेमाल हो रहा है, ऑप्थेल्मिक में कौन इस्तेमाल हो रहे हैं, पेरेंट्रल में कौन इस्तेमाल हो रहे हैं, वो थोड़ा सा यहाँ पे बात बताने की कोशिश की गई है। अब माइक्रो ऑर्गेनिज्म में ना एक बात और आती है, वो क्या बात है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को भी तीन तरीके से कैटेगराइज कर रखा है। एक होते हैं हार्मफुल, दूसरा ऑब्जेक्शनेबल और तीसरा opportunistic. There are three terms that are used to describe microbial organisms. Microbial organisms को डिस्क्राइब करने के लिए तीन टर्म का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। कौन कौन से हैं? अच्छा, ये हम लोग फार्मास्यूटिकल के रेफरेंस में, फार्मास्यूटिकल और कॉस्मेटिक के रेफरेंस में हम लोग माइक्रो ऑर्गेनिज्म को तीन तरीके से डिवाइड कर सकते हैं। तो क्या है पहला, हार्मफुल। हार्मफुल का मतलब क्या है, रेफर टू माइक्रो ऑर्गेनिज्म और their toxins that are responsible for human disease और इंफेक्शन। ठीक है, ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो इन्फेक्ट दवा को खराब करेंगे और अगर वो दवा हमने खा ली तो वो डिजीज भी पैदा कर देगी और इन्फेक्शन भी कर देगी शरीर के अंदर। Example of organism that must not be present in the product, कौन कौन से नहीं होने चाहिए प्रोडक्ट के अंदर, Salmonella species, Escherichia coli, Pseudomonas aeruginosa और स्टेफाइलोकोकस ऑरियस, ये चार स्पीसीज तो नहीं होनी चाहिए। क्लियर है बातें? नेक्स्ट फिर आता है ऑब्जेक्शनेबल। वो तो थे हार्मफुल, अगर वो होंगे तो बीमारी कर ही देंगे। ऑब्जेक्शनेबल का मतलब क्या है, an objectionable organism can cause disease, ये डिजीज पैदा कर सकता है और इट्स प्रेजेंस में interrupt the function of the drug, ये डिजीज पैदा कर सकता है, लेकिन इनका मेन चीज क्या है, ये फंक्शन ऑफ ड्रग को, ड्रग के फंक्शन, हमको तो इतना इफेक्ट शायद ना करें, लेकिन ड्रग के फंक्शन को अफेक्ट कर देंगे और lead to the deterioration of the product. इनका मेन काम क्या है, ये जो ऑब्जेक्शनेबल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं ये प्रोडक्ट को हमारे खराब कर देते हैं। बात समझ में आई? जो हार्मफुल वाले थे वो हमारे अंदर बीमारी पैदा करेंगे, ऑब्जेक्शनेबल वाले इनसे हमको बचाना है प्रिजर्वेटिव से।
ना, और मतलब मारते दोनों को ही है वो, ठीक है। ये मेन आ गया, ये दवाई को खराब करने वाला। कौन कौन से इसके एग्जाम्पल है ना, Pseudomonas putida, Pseudomonas multivorans, Pseudomonas multifolia, maltophilia, sorry, Proteus mirabilis, है ना। ये काफी एग्जाम्पल है, अभी फिलहाल ये एग्जाम्पल्स याद करने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये दिमाग में रखना ऑब्जेक्शनेबल क्या है और हार्मफुल क्या है। लास्ट में आता है हमारे पास अपॉर्चुनिस्टिक। अपॉर्चुनिस्टिक क्या होते हैं? Organisms are defined as opportunistic, यानी कि अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो अपॉर्चुनिटी है ना। Pathogen if they produce disease और इंफेक्शन अंडर स्पेशल एनवायरनमेंट, एक खास एनवायरनमेंट मिला, अपॉर्चुनिटी मिली तो तो कर देंगे, वरना उनका होने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और वो एनवायरनमेंट क्या है? वो न्यू बॉर्न जो बेबी होते हैं और जो डिबिलिटेड पर्सन होते हैं, जो बच-, कमजोर लोग होते हैं, इम्यूनिटी जिनकी वीक पड़ गई है, वहां पे तो अटैक कर पाते हैं, हेल्दी लोग में ये लोग कोई असर नहीं डालते हैं। तो ये हो गए अपॉर्चुनिस्टिक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। बात समझ में आई? तो किस तरीके से हम लोगों ने फार्मास्यूटिकल्स, अ, दवाइयों में जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं उनको ये तीन कैटेगरी में तोड़ा हुआ है। क्लियर है बातें? आगे आते हैं। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के प्रिजर्वेटिव का पार्ट खत्म हो जाता है। अब हम बात करते हैं एंटीऑक्सीडेंट। अब कहीं ना कहीं एंटीऑक्सीडेंट के लिए तुम लोगों को, अ, pharmaceutical chemistry D pharm first year में ऑक्सीडेशन रिडक्शन पढ़ा होगा बहुत अच्छे से, है ना। ऑक्सीडेशन याद नहीं होगा कुछ बच्चों को तो, रिडक्शन, रिडॉक्स रिएक्शन, है ना। तो बस वही यहाँ पे वही टर्म आने वाली है, इसीलिए मैंने उसको याद दिलाया कि यहाँ पर क्या एंटीऑक्सीडेंट, ये ऑक्सीडेंट ऑक्सीडेशन होने से बचाएंगे। They are self reducing agent that oxidize themselves. ये कैसे, मतलब एंटीऑक्सीडेंट जो होंगे ये कैसे होते हैं, खुद कैसे होंगे ये रिड्यूसिंग एजेंट, दूसरे को क्या कर देंगे oxidise. That oxidise, uh, reducing agent है, खुद ऑक्सीडाइज हो जाएंगे, सॉरी ये क्या है रिड्यूसिंग एजेंट है, तो खुद क्या हो जाएंगे ऑक्सीडाइज हो जाएंगे। क्यों, समझो बात को। And prevent the oxidation of the component that are sensitive to oxygen. ठीक है, मान लो मेरे पास ये मेडिसिन पड़ी हुई है, ये प्रिजर्वेटिव है, ऑक्सीजन आई, ऑक्सीजन इसको क्या करना चाहती थी, ऑक्सीडाइज करना चाहती थी मेडिसिन को, जो मेरा मेन कंपोनेंट था। अब अगर ये प्रिजर्वेटिव नहीं होता तो ये मेडिसिन मेरी क्या होती, ऑक्सीडाइज हो जाती, मेडिसिन मतलब जो मेन कंपोनेंट है, और ये मेरी खराब हो जाती। ये प्रिजर्वेटिव कहेगा रुक जा भैया, मैं यहां पे मौजूद हूं, है ना, खींच लेगा इसको यहाँ पे, मतलब इसको रोक देगा। ये ऑक्सीजन फिर इसको ऑक्सीडाइज कर देगा। अगर गलती से ऑक्सीजन पहुंच गई है, फिर ये ऑक्सीडेशन क्या करेगा, इसको ऑक्सीडाइज कर देगा, तो ये इसको रिड्यूस कर देगा। तो कहीं ना कहीं ये प्रिजर्वेटिव क्या करेगा, इसको बचा लेगा, खुद क्या हो गया, ऑक्सीडाइज हो गया, सेक्रीफाइस कर देगा अपना। ठीक है, there are three main types of antioxidant. अब हम यहाँ पे तीन कैटेगरी है इसकी। ट्रू एंटीऑक्सीडेंट, ट्रू में क्या है, वाटर इंसॉल्युबल होते हैं, they act by chain termination mechanism by reacting with free radical, है ना। ट्रू एंटीऑक्सीडेंट क्या हो गए, वाटर इंसॉल्युबल होते हैं, चेन टर्मिनेशन मैकेनिज्म से काम करते हैं। ये चेन को क्या करते हैं, जो चेन चल रही होती है ऑक्सीडेशन की उसको टर्मिनेट कर देंगे by reacting with free radical. जो फ्री रेडिकल होते हैं ना ऑक्सीजन के, उनके साथ रिएक्ट करेंगे, चेन को टर्मिनेट कर देंगे और खेल खत्म कर देंगे उस रिएक्शन का। चेन टर्मिनेशन, एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक को क्या करते जा रहा है, ऑक्सीडाइज करता जा रहा है, करता जा रहा है, ये फाइनली आके इसको रोक देगा। ठीक है, एग्जाम्पल क्या है, butylated hydroxy anisole BHA, butylated hydroxy toluene BHT, ठीक है ना, बीएचए और BHT। Reducing agent water soluble होते हैं ये, they have lower redox potential than drugs. Drug के मुकाबले में इनका लोअर पोटेंशियल क्या होता है, सॉरी रिडॉक्स पोटेंशियल क्या होता है, कम होता है। तो रिडॉक्स पोटेंशियल की कहानी पता है ना क्या होता है, बता दूं मैं। मान लो एक का प्लस टू पॉइंट फाइव है, एक का प्लस वन पॉइंट फाइव है, तो जो ये वाले हैं ये इसको क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन देंगे, जिनका कम होता है वो ज्यादा वाले को इलेक्ट्रॉन दे देते हैं, यानी कि ये खुद क्या हो जाएंगे, ऑक्सीडाइज होंगे, और ये क्या हो जाते हैं, रिड्यूस हो जाएंगे। <coughs> तो ये रिड्यूसिंग, ये इलेक्ट्रॉन खींचने की टेंडेंसी ज्यादा होती है, इनकी इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी ज्यादा होती है जिनका कम होता है। ठीक है, थोड़ा सा याद दिलाने की कोशिश की, ये अगर नहीं समझ में आ रहा तो छोड़ देना इसको, सीधा यहां पे आते हैं। Redox potential then drug and get preferentially oxidize, इसीलिए यानी कि अब मैं तुमसे बोलूं इसमें से इसमें से पहले इलेक्ट्रॉन कौन देगा, तो ये देगा, है ना, इसकी क्योंकि रिडॉक्स पोटेंशियल कम है तो ये जल्दी क्या हो जाएगा, ऑक्सीडाइज हो जाएगा और ड्रग को बचा लेगा। कौन कौन आता है इसके अंदर, ascorbic acid. Thus they can be consumed during the shelf life of the product. इसीलिए क्या होता है, जब पूरा इसका दो साल तीन साल एक्सपायरी है, उस बीच में क्या रहता है, ऑक्सीजन आती रहती है और ये जो, अ, रिड्यूसिंग एजेंट्स होते हैं ये क्या करते रहते हैं, ये लगातार क्या होते जा रहे हैं, कंज्यूम होते जा रहे हैं, कंज्यूम होते जा रहे हैं। क्यों? ये खुद लगातार क्या होते जा रहे हैं, ऑक्सीडाइज होते जा रहे हैं और एक टाइम के बाद ये पूरे खत्म हो जाते हैं। Now antioxidant synergistic, synergistic मतलब जो सपोर्ट करेगा, एंटीऑक्सीडेंट को सपोर्ट करने वाले चिलेटिंग एजेंट। चिलेटिंग याद आ रहा है कुछ, कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक टाइट्रेशन, उसमें कॉम्प्लेक्स बनता था, ईडीटीए होता था, कॉम्प्लेक्स बना लेता था, चिलेट रिंग टाइप स्ट्रक्चर, कुछ बातें याद आई? बस यहां पे वही है। ईडीटीए होता है अगर कोई मेटल्स वगैरह या मेटल के ट्रेसेस वगैरह वहां पे मौजूद है जो ऑक्सीडेशन को सपोर्ट करते हैं, एक तरह के कैटलिस्ट का काम करते हैं। फिर से कह रहा हूं, ऐसे मेटल्स अगर मौजूद है छोटी बहुत मात्रा में जो ऑक्सीडेशन को सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है ना, मान लो यहां मेटल है और ये क्या कर रहा है, ऑक्सीडेशन को सपोर्ट कर रहा है, तो जो ईडीटीए है ये क्या करेगा, इस मेटल को खा जाएगा, खा जाएगा मतलब इसके साथ कॉम्प्लेक्स बना लेगा और ये मेटल इसको ऑक्सीडेशन को सपोर्ट नहीं कर पाएगा, ऑक्सीडेशन मेरा रुक जाएगा, है ना। एंटीऑक्सीडेंट पढ़ रहे हैं हम लोग। This enhance the effect of antioxidant, ठीक है ना, कहीं ना कहीं एंटीऑक्सीडेंट के इफेक्ट को बढ़ा रहा है। तो जो दूसरे एंटीऑक्सीडेंट हैं वो तो अपना काम कर ही रहे हैं और इसको कम, इसको मेटल को खा के खत्म कर दिया तो इसके इफेक्टिविटी बढ़ जाएगी फिर एंटीऑक्सीडेंट की। बात समझ में आई? कौन कौन आ गया इसके अंदर? Tetra, ethylene diamine, tetra acetic acid, tetra acetic derivative जो इसके डेरिवेटिव होंगे, and salt, dihydroxy ethyl glycine, citric acid and tartaric acid. ये इसके एग्जाम्पल हो गए। क्लियर है?
अब यहां पर हमारे पास कुछ एग्जांपल है एंटीऑक्सीडेंट के। क्या एग्जांपल है? Antioxidant commonly used for aqua system और वाटर सॉल्युबल। जो वाटर सॉल्युबल होते हैं एक्वा सिस्टम में ये सारे एग्जांपल है, sodium sulphite, sodium meta bisulphite, sodium bisulphite. तो एक दो एग्जांपल इसके याद कर लोगे, एक्वस वाटर वाले, ठीक है। फिर आते हैं हमारे पास antioxidant commonly used for water insoluble, ठीक है। तो अब antioxidant commonly used for oil system, यानी कि ये हो गया ऐसी मेडिसिन जहां पर क्या इस्तेमाल होता है, ऑयल, ऑयल का इस्तेमाल हो रखा है, तो वहां पे हम इनका इस्तेमाल करेंगे। Butylated hydroxytoluene, butylated hydroxy anisole, ascorbyl palmitate, है ना, ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं, इनको याद रखेंगे। तो हमारे पास कैटेगरी आती है कि ऐसे कौन सी एक्सीडेंट है जो वाटर सॉल्युबल है या वाटर इनसॉल्युबल है, या ऐसे वाटर सॉल्युबल सिस्टम में इस्तेमाल किए जा रहे हैं, ऑयल सॉल्युबल सिस्टम में इस्तेमाल किए जा रहे हैं, ठीक है। नाउ द चिलेटिंग, तीसरा क्या है इसके अंदर, चिलेटिंग एजेंट। चिलेटिंग एजेंट के बारे में कहीं ना कहीं हम काफी बात, बात तक बातें समझ लिए हैं। सपोर्टिंग होते हैं किसको, एंटीऑक्सीडेंट को। फिलहाल और देख लेते हैं इसके बारे में। The effectiveness of antioxidant can be enhanced through the use of synergistic such as chelating agent. तो ये क्या होते हैं, सिनर्जिस्टिक होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट को सपोर्ट करते हैं। चिलेटिंग एजेंट टेंड टू, इसकी मंशा होती है कि कॉम्प्लेक्स बना ले किसके साथ, traces amount of heavy metal ion. कोई अगर हैवी मेटल आयन मौजूद है जो कैटलिस्ट की तरह काम कर रहा है, उसके साथ क्या करेगा, ये कॉम्प्लेक्स बना लेगा, रिंग बना लेता है और उसको इनएक्टिवेट देयर कैटालिटिक एक्टिविटी, और उस मेटल की कैटालिटिक एक्टिविटी को रोक देगा in the oxidation of medicament, है ना। जो ऑक्सीडेशन प्रोसेस हो रही थी उसमें ये वाले जो हैवी मेटल थे कैटलिस्ट की तरह काम कर रहे थे, और ये चिलेटिंग एजेंट यानी कि मेरे पास क्या है, चिलेटिंग एजेंट आए, उन्होंने उस मेटल को पकड़ लिया, जकड़ लिया। अब जो है हमारे पास ऑक्सीडेटिंग वाली जो प्रॉपर्टी थी या ऑक्सीडेशन प्रोसेस हो रही थी वो बहुत स्लो हो जाएगी, धीमी पड़ जाएगी। Examples of some chelating ligands are ethylene diamine tetraacetic, ठीक है, तो पहले हमने पढ़ ही लिया हमने, ठीक है, सॉल्ट, ये सब टार्टारिक एसिड और सिट्रिक एसिड, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं एक्चुअली इस पॉइंट को ऊपर होना चाहिए था, टेबल नीचे होनी चाहिए थी। क्लियर है, कोई बात नहीं। अब on the basis on source, on the basis of source, source के आधार पर अगर बात करें तो नेचुरल preservatives जो नेचुरल आते हैं हमारे पास, यानी कि प्लांट, एनिमल और मिनरल से अगर जो आएंगे, जैसे कि नीम ऑयल है, सॉल्ट है, सोडियम क्लोराइड है ना, जो हम नमक खाते हैं अपना नमक पता ना, अचार वगैरह में डालते हैं नमक, प्रिजर्वेटिव का काम करता है। लेमन है, हनी है। देन आर्टिफिशियल जो हम लोग खुद बनाते हैं, <coughs> मैन मेड होते हैं, this preservative are man made by chemical synthesis, active against by various micro organism in small concentration. Active होते हैं अगेंस्ट, यहाँ by active against various micro organism in small concentration. कौन कौन है, बेंजोएट है, सोडियम बेंजोएट, सॉर्बेट्स है, प्रोपियोनेट्स है, नाइट्राइट्स है, है ना, काफी सारे इसके हमारे पास एग्जाम्पल भी हैं। तो on the basis of source बड़ा सिंपल था, नेचुरल और आर्टिफिशियल। क्लियर है।
अब ये तो अपने ऐप के बारे में बातें आ गई। तो मैं हमेशा बोलता हूं चीजों को पढ़ना है, समझना है और जानना है और रिवाइज करते रहना चीजों को, है ना। मैं हमेशा कहता हूं चीजों को क्या करना है, रिवाइज करते रहना। बिना रिवीजन के काम नहीं बनेगा। चीज हो सकता है आज लेक्चर में बात बहुत अच्छी लगी हो, समझ में आ गई हो, चार दिन बाद भूल जाओगे, तो रिवीजन जरूरी है। अरे देखो आराम से एक लेक्चर को चार बार देखो, क्या दिक्कत है। लगेगा लेक्चर भूल रहे हो, रिपीट कर लो उसे, थोड़ा सा फास्ट कर लो, है ना। चाहे ऐप में चले जाओ, अगर ऐप लिया हुआ है और यूट्यूब से कर रहे हो तो यूट्यूब पे चले जाओ, वहां पे होता ना एक वन एक्स या टू एक्स, किस रफ्तार से देखना चाहते हो, थ्री एक्स। अगर एक बार लेक्चर देख चुके हो तो दोबारा उसे रफ्तार बढ़ा के देख लो, क्या दिक्कत है, है ना। और बाद बाकी अगर और प्रैक्टिस करनी है तो अपना माइंड Nurture ऐप जो कि अवेलेबल है प्ले स्टोर पर, है ना, ये सारी चीजें मिलती हैं उसके अंदर। बहुत ही सस्ता है, मात्र ग्यारह सौ रुपए का, है ना, पूरे साल के लिए सारे सब्जेक्ट मात्र ग्यारह सौ रुपए में कवर हो जाते हैं। हर एक चैप्टर के नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा होता है यूट्यूब के चैनल पे, वहां से आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं और ऐप पे जाकर के ये सारी प्रैक्टिस कर सकते हैं। किसी टाइप का कोई डाउट आता है तो यहां पे मुझे कॉल करके पूछ सकते हैं। और क्या करना है, रिवीजन। क्या करना है, रिवीजन करना है, रिवीजन करते रहना है। रिवीजन करोगे तो चीजें याद होने लगेंगी और मजा आएगा। क्लियर है? तो पढ़ोगे, रिवाइज करोगे, पक्का। All the best.